कि हलो फ्रेंड्स आरेसे स्टीचिंग सेंटर में आपका स्वागत है आज हम मैठ प्रैक्टिस सेट का अगला सेट यानि सत्मा सेटा स्टार्ट करेंगे इसे पहले हम छे सेटा स्टार्ट कर चुके हैं यदि छे सेट आप नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में आप जाके दे रणने जा रहे हैं जिसमें लाइव डिसकर्षन होगा और सम चे बजे से साड़े साथ वजे तक लाइव डिसकर्षन होगा जिसमें हम लैव सेंट उडिटेरिया का जो 6,000 प्लस कोशन उसका डिस्कर्शन करेंगे और करेंट अफेर के लिए अश्पेडी या तो फिर इविट एरिया का करेंट अफेर रहेगा इसका हम डिस्कर्शन जल्द ही एक से दू दिन में जल्द ही अश्टार्ट करेंगे तो आज हम सत्मा सेट मैस्ट शेट प्रैक्टिस क स्टार्ट करते हैं पस्ट नमर को सन से देखें में नमर को सनः क्या कर रहा है कर्इड़ टौफियों कब है एक रुप्या में के वहाऊ से बेचने पर यक ब्यक्ति को चार परतीसत की हानी होती है 20% लाव पाने के लिए एक रुपया की कितनी टोफियां बेचेगा याद रखेगा रुपया उपर रखेगा बस तू नीचे आद रखेगा रुपया उपर बस तू नीचे करा एक रुपया में 20 के भाव से एक रुपया उपर एक रुपया उपर अब 20 के भाव से बोला है तो 20 नीचे है क्या है 1 रुपिया के 20 के भाउ से बेचने पर्भ्यक्ति को 4 परशेंट हानी होता है एक रुपिया के 20 के भाउ से बेचाने तता 4 परशेंट के हानी तछो में हम 4 घटाएंगे यह निकी चीन नंबे तो बोल रहा है करने के लिए एक उर्पया में कितना लाव बोला है तो 20 परशन लाव इसका लाव एक सोफ बीस और करा एक रुपया में कितना टोफी बेचेगा उपर जो आएगा रुपया नीचे आवेगा टोफी काट चाट लीजे अंसर आएगा हम काटते हैं 20 से काटेंगे 26 का 27 से अभी 6 से हम 96 को काटेंगे तो हमको पता चल गिया कि एक रुपया में कई टोफी होगा उपर रुपया होता है नीचे बस तू होता है तो हमसे तो एक रुपया के पोची रहा था एक रुपया हम केतना टोफी बेचेगा एक रुपया में कई टोफी 16 टोफी अंसर हो जाएगा कितना 16 हो जाएगा जो कि निश्ट कोशन कि निश्ट कोशन क्या करा करा एक बैमान दुकंदार एक किलो के अस्थान पर आट सो ग्राम बाट का परियों करता है तथा अपनी बस्तूओं को करैमूल पर बेचने का दावा करता है तो लाव क्या हुआ एक दुकंदार है एक दुकंदार है वो क्या करता है एक केजी के जगा पर आट सो ग्राम बाट का यूज करता और उसके बाद बोलता है कि हम जितना में खर दे हैं उतने में बेच रहे हैं तो लाव क्या हुआ तो आप सोच सकते हैं एक केजी देना चाहिए एक हजार ग्राम देना चाहिए लेकिन उन्फ देता है क्चांग दो तोई जाएगा तो भी दहान सब्सक्राइं कि क्यों पर दो सोगर मर रहा है उप बोलता है और बोलता है कोची कि हम जितना मिलाए है ना उतने ही में बेच रहें उस तब पर भी उसको लाब होता है तो कितना दूनों के बीच अंदर के ना तो 200 गराम लाब किस पर कमाएगा किस पर जिस पर देगा ने ता 800 पर दे रहा है मैं परतीसाथ gå से काटिये दू Swan एक यह तौली को पीज़ीस तो प्रोपी पड़िस पर-चीस प्रतीसथ एक बार फिर से 1000 गराम ब्रबर किलो तुदा लेकिन एक किलो के स्थान पर 800 गराम दे रहा है उसके बाद बोला company आई कि देखिएंगे हम आपको जीतना में खर दें उतने में बेचर रहे हैं लेकिन हमको तो पता नहीं कि बजनमा कम दे रहा है कि सबाइब लेकिन वियुकि तो कहिंगे कि कितना के मार रहा था दंडी कि धेए m या रहा था कहेंगे 800 ग्राम तोला था तीसी पर लाब होगा परतीसा तेसों से काटी गाथ 25 परतीसा ताजेगा नेश्ट कोश्चन क्या करा है कि एक समलम चतुरभुज के समनांतर भुजाओं का अनुपाद 3 अनुपाद 5 है तथा इसके बीच के दूरी 12 सेंटीमीटर है यदि इस चतुरभुज का छेथफल 384 बर्ग सेंटीमीटर हो तो समनांतर भुजाओं में से छोटी भुजा की समाई कितनी हुआ यह नहीं पूछ रहा है तो धियान दिजेगा दिया हुआ है भुजा का नुपाद 3 अनुपाद 5 हम इसमें भुजा में सिर्फ एक स्थोड़ा समान लेते हैं अब जो मेन रासी दिया हुआ है 384 एक समलम चतुरभुज का छेथरफल है मेन रासी 384 है समलम समलम चतुरभुज का छेथरफल है इसका तुलना तो हम समलम चतुरभुज के छेथरफल से करेंगे ध्यान दिजेगा मेन रासी देखेगा 384 क्या है तो कहेंगे समलम चतुरभुज का छेथरफल है इसका तुलना तो समलम चतुरभुज के छेथरफल से करेंगे समलम चतु तो बन बटटू यानि कि दोनों भूजा जो दिया है उसका योग अगुने उचाई होता है क्या होता है समनांतर भूजाओं का योग योग अईन्टू उचाई होता है एक चीज़ ध्यान देजेगा उचाई जो होता है वो दूरी का भी काम करता है दूरी जो रहेगा उसी को हम उचाई भी बोलेंगे तो देखें कुछ नहीं करना है अब सिर्फ उतार देना है इतिन सो चौरासी उतार देंगे अब बन बटा टू लिखेंगे आउ कर रहा है कि समनांतर भुजाओं का योग तो दोनों का योग करेंगे तो पान तीन आठे यक्स हो जाएगा अगुना उचाई के जगा पर कितना दिया हुआ है जी देखिए उचाई जो रहे दूरी का काम करेगा तो दूरी कितना दिया हुआ है 12 सyn जी सेद्टीमीटर दिया हुआ ऑब कार चाड़ करिये कार चाड़ कर इबत्तिस बार में इसे कट रहा है उसके बाद इए आठ से कट रहा है आठ चव बत्तिस कट गिया अब इगुनान हो जाएगा ता एक्स बरबर कितना हो जाएगा चार दुनी आठ हो जाएगा इएक्स बरबर कितना हो जाएगा चार दुनी आठ हो जाएगा इनकी एक्स के मान आठ आ गया हमसे पूछ रहा है क्या चोटी भूजा के लंबाई कितना होगा तो छोटी भूजा इसमें कौन है कहिएगा इह है कहिएगा कि एक्स के मान तो आठ है वे किया है तो यहाँ पर आ जो आपसर नंबर भी में एक वार फिर से कुछ ने किए मेन रासी दिया हुआ था 384 सम्पलम चतुर भुज का छेतफल से करेंगे क्या कहेंगे कि बन बट टू शम्नांतर भुजा का योग जो यह भुजा दिया हुआ इसका योग कर देंगे अगुने उचाई उचाई को दूरी जो दूरी होता है उचाई का काम करता है तो हम कहेंगे कि बन बटा टू लिखेंगे योग योग कमने जोड तो कहेंगे पांच तीन और पांच आथ जोड दिये अगुने उचाई उचाई जो दूरी का काम करता हो दे देंगे अब काटें एक तिर्षे तिर्षे घुना करेंगे तो हो जाएगा एकस के माना आठा गिया अवे अचे पराठागें आठाटी चोभी सोजाए बाड़ी काता तो आठ रखते तो आठ चालीश हो जाता चोटी पुछा है निश्ट कोश्टिन कराय किसी धन्रासी का निस्षित व्याज की दर से दो बर्सों का चक्रविर्धी वी आज था सधारन वी आज पांसो 20 और 500 है तो---- किदर देखे इस तरह के कोसें देखेगा ना तर्टगा नहीं लगाई यह हम बताते समय न कि जल्दी कई से बधनाना है जो देखें कई से जल्दी बधनाना है कि यह साइ कितना दिया हुआ है यह साई ह सधार कुछ on करना है दोनों के आंतर लिजिए गा कितना आजाएगा बिसते जो शखारन दियाज रहे गा सुफ्यर घर रहेगा उसको आधा लेना है तो आधा कितना हो जाएगा 500 के अधा अड़ाई 100 अब परतीसा थे था 100 से कोई दिकत नहीं काटेंगे काटेंगे कि एक सुना से एक सुना 25 चर्फ साओ चार दुनिया ठागी आंसर कोई दिकत नहीं यह से तुरंत लाते हैं यह देखिए भी की ऑर सी यह हैंगे देखियोंस हैं लेकिन चक्रवीरधी भी आज और SI सुधारन भीाज पहला साल ﷺ ही बराबर होता है यहीं कि चक्रवीरधी भीज पहला साल समझा रहे हैं कि दो वर्स का SI है तो जब जानते हैं कि SI सलहार यानि कि समान बढ़ता है तो हम कहेंगे कि दूस साल में पांच सो हुआ है तपका पहला साल में अड़हाई सो हुआ होगा कहे थे कि SI और CI पहला साल दोनों समान ही रहता है यनकि दूसरा साल से लगता है य laquelle हई होगा कि दूसरा साल जैसी हुआ तो SI तो समाने बढ़ेगा बढ़ेगा अगला सल क्या होगा कहिएगा कि दूस सल में पांसो बीस होगा तो पहला सल अगला सल कितना होगा तो इतना करते हैं तो अब फिर कुछ नहीं करते हैं कि दोनों के अब हम यहां से क्या करते हैं अंतर लेते हैं क्या करते हैं अंतर लेते हैं तो 2800 आओ 270 में किना के अंतर 20 के अंतर अब बटा आड़ा हाइशौ आप पर तीसा था तसाँ से एही चीज निकला की नहीं निकला लेकिन हमको इतना नहीं निकलना है डैरेक्ट हमको इस तरह से बनाना है ठ sacar समझाने के लिए दिये थे इसको भी काटिएगा तो इतना ही आएगा लेकिन आपका समझाएं कि कैसे बारता है लेकिन आपको ऐसे बनाना है तुरंट बनाना है इस पर एक को सना हों देटे लेकिन आपको डिटाइश से नहीं बनाना है कि निश्ट कोश्चं में निश्ट कोशन देखते हैं युद्न कर रहा है कि से निची ध्रफन पर दो बर्स का चक्रबिट थे भी आज यानिके सीट कितना दिया हुआ है कितना चालीस हमसे यह कितना चालीस हमसे लिया आज के दर पूछ रहा है हम बोढों ने कोछ नहीं कर ले घेड़ी मदना को दोनों के ले ना है Sarah कितना वागिया एक अंतर के मतलब घटाके एक आ गया अब हो ले थे यह से याई आभ बश् admitted करना है सबसे लिए अज़का करना है तो यानि की कर रहा है पर्तिacer के अधाल लिएगा तो इतना करना नहीं है आराम से इस तरह कैसे करना है गए दो वर्स का सधार चाहिए देगा दोनों को अंतर लिजेगा सधारन ब्याज के आधा लिखेगा पर तीसत है सो से कर दीजेगा अंसर आजएगा तुरांत देखते कि साथ अंसर बनाना है नेश्ट कोशन करा है किसी समभाहु तिर्भुज का छेदफल चार सो रूट थिरी बर्ग मीटर है तो इसका परिमाप क्या होगा देखेगा मेन रासी जो दिया हुआ है चार सो रूट थिरी इक क्या है हम इसी को पकड़ेंगे मेन रासी चार सो रूट थिरी क्या है तो कहेंगे कि समभाहु तिर्भुज का छेदफल से करेंगे तो संबाहू तिर्भूज का छेतरफल क्या होता है कहेंगे कि रूट थीरी बटा फोर अगुने भूजा स्कॉयर होता है तो कहेंगे कोई दीकर ने मेन रासी संबाहू तिर्भूज का छेतरफल तो इसका तुलना संबाहू तिर्भूज के छेतरफल से करेंगे छेत फल होता क्या है रूट 3 बटाफोर कुने भूझा आस्क्वाइर होता है तह हम कहicorn house है कि काटिये ने इरूट 3 से रूट 3 कट गिया अब तो इवला और इवला गुना होता है तो हम कह Celaure छार सव सोला आब ए बार देखे इया स्क्वाइर वरावर स्वला यह रूट चढ़ेगा तो इस सोला सो किसका बर्ग है चालिस का है नहीं समझ में आवेगा तो ऐसे किजिएगा इस सोला किसका बर्ग होता है तो कहिएगा कि चार के बर्ग होता है अब बर्ग में दो सुना के बरबर एक सुना लिया जाता है तो दो सुना के बरबर एक सुना लीजेगा यह किसका रूट चड़ेगा तहीं 40 का हो जाएगा तहीं हमसे भूजा हमको 40 आ गिया भूजा कितना गया 40 आ गया हमसे पूछ रहा क्या इसका परिमाप क्या होता है यह देखिए संभाहु तिर्भुज का तिर्भुज की बात बोला है तो संभाहु एनिकि समने बर बर बाहु मने भूजा बराबर भूजा हो नहीं बना सही से संभाहु तिर्भुज निकि समान भूजा हो तो संभाहु तिर्भुज कहेंगे समान भूजा रहेगा तो तो बो भूजा इसी को ने बोलता है इसी को बोलते हैं तो एक चालिस आगी आहा है तो चालिस चालिस च चालिस तिया 120 असे या तो कहेंगे कि 40 आजा है चालिसी चालिसी 120 कैसो भी कर लीजिए तो इतना तो आपको करना पड़ेगा तो इसका जो अंसर आ जाएगा option नमबर 1 हो जाएगा ठेक अब हम next question की बात करेंगे next question next question क्या कर रहा है कर रहा है 20 ब्यक्ति एक दिन में 12 घंटे काम करते हुए कार्ज को 60 दिन में पूरा करते हैं एक दिन में 8 घंटे काम करते हुए कितने व्यक्ति इसकार्ज को 90 दिन में पुरा करेंगे सिंपल कोशन है अभी थोड़ा से सिंपल करा रहे हैं नेकिन फिर थोड़ा सा हड भी कराएंगे हाड सिंपल मिला के चलेंगे ठीक है कि 20 व्यक्ति एक दिन में कहे घंटा काम करता है 12 घंटा काम करता है करते हुए एक कार्ज को 60 दिन में पुरा करता है साथ दिन में पूरा कर रहा है ये वो कार्ज है उसका साथ दिन में कार्ज है से नीचे होता है तो एक लिखिए चाहे मत लिखे साथ दिन में पूरा कार्ज करता है उसके बाद बोला कि एक दिन में आठ घंटे काम करते हुए एक दिन में आठ घंटा काम करते हुए, कितने ब्यक्ति, कितना ब्यक्ति, पता नहीं हमाली एम ब्यक्ति, इस कार्ज को 9 दिन में पूरा करेंगे, नब्य दिन में पूरा करेंगे, इस कार्ज को, कार्ज नीचे होता है, इस कार्ज को नब्य दिन में पूरा करेंगे, निकाल लीजिए, आ जाएगा, जवाबेगा, वही अंसर हो जाएगा, काटिए, तो देखे, 37 है, 60 है, 30 से काटिए, 30 दुनी 6, 38,你有 90, और काटिए, इस 3 काटिए, 3, 4, 12, आजब देखे, इस 4 दुनी 8 से 8 काट जाएगा, चार दुनिया हई दू-दू से कट जाएगा अब ए बरबर को टा बीज यहनिकि ए म बर हुरबर बीश आजाएगा अ कि इम बर बर कितना जाएगा बीस आ जाएगा ने जलाएगा इस पर आण डू सोऑ गे यह ए हिए ऑप्षा नमबर एक हो जाएगा नेस्ट कोशन करा है कि टैन ए बरबर आठ वटा पंदरा हो तो कौसे के कमान सिंपल कोशन है टैन ए बरबर दिया हुआ है आठ वटा पंदरा तो हमसे पूछ रहा है कौसे के कमान कौसे के कमान कौसे के कमान पूछ रहा है ने याद रखेगा कि टैन ठीटा बरबर होता क्या है नहीं याद रहे तो हम बताते हैं एक चीज़ आद रखे एल एल लाल बटा डवल के एक का याद रखेगा साइन ठीटा साइन ठीटा इकोची हो जाएगा कोस ठीटा इकोची हो जाएगा टैन ठीटा तो साइन ठीटा बरबर की होगा ल्मबटा कर्ण अध्हार वता कर्ण टैचीट ल्मबटा अध्हार होता है नहीं आध्हार यह लांब वहाएं पाणिवान के जरूवत है क्रतु हमको इसे नहीं बनाना है कि परकी अंडरूट आध्हार कर्क्रत अंडरूरव्म locator वो लेते हैं कि देखिए थीन है चार है तो अगला है तो आगला बारा है तो अगला 13 साथ 24 तो चाहिए तर sen तरह तो चाहिसा थो 41 सब्सक्राइब देख रहा है हां तो इस अबाद रखेंगे ने तो हमको दूब को पता चल जाएगा तीसरा अपने से जो पैथा गुर्ष टिपलेट पर रहेगा तो हमको दोगों पता चल गए 815 तो हम कहेंगे 815 किसमें 815 तो अगला सत्रा कर्ण हो जाएगा तो सबिसकर ए oric basically to get yourself और साइन ठीटा कोजीट होता है जान होता है साइन ठीटा ल्म बटा कर्ण होता है जेना है तो क ενस्थ 27 हमए прямо अलाम कितना है लाम बाठ है तो इतना करना नहीं है यदि आप नहीं जानते तो हम इस तरीका से हम बोले तो डैरेक्ट देखते के साथ अंसर बलाने ना है ठीक है नहीं मेरा उदे से सभी को समझाना है तो आध रखेंगे ट्रेपलेट जरूर कि नेश्ट कोशन की बात करेंगे तो नेश्ट कोशन में क्या करा करा किसी काम पर विकास इस सर्थ पर रखा जाता है कि जितने दिन बाठ काम करेगा आठ रुपया की दर से मजदूरी मिलेगी जिस दिन बाठ काम पर नहीं करेगा दो दिन दो रुपया जुर्माना लगेगा 30 दिन के महीने के अंत में उसे 140 रुप्या मिलता है कितने दिन काम पर नहीं किया गाए मुर्गा पर बनाईए हम बार बार बोलते हैं निसाने वाजी हो गाए मुर्गा हो यह सब प्रश्म हो बनाईएगा ना तो पता चलेगा कि गाए मुर्गा पर बनेगा और जदी हम बोले है कि जिस दिन काम करेगा आठ रुप्या मिलेगा हम काते हैं कि जिस दिन उपस्थित रहेगा Complete जिस दिन उपस्थित रहा तो इसको धंड स्वरुप दू रुप्या काट लिया जाएगा इनका दूर्पया कर ले जएगा यानि कि जुरुमाना लगा दियाएगा उसके बाद पुछता था मुर्गा निकालते थे मुर्गा पुछता था गाय निकालते थे किस दिन काम नहीं किया नहीं कहेगा तो हम उसका उल्टा मानेंगे कि जिस दिन किया तो आठ रुपया मिलता है कितने दिन काम नहीं किया तो नहीं किया तो उसको उल्टा ले लेंगे कि कितना एक के दिन कितना रुपइय इसको मिला होगा तो ऑठ तीया 24-240 में बार बार अंतर लेते हैं अंतर के मतलब घटा के कुछ दियान देज़ेगा कि कितने दिन उसे काम नहीं किया कि नहीं किया जड़ी नहीं करता तो दो निगेटिव होता था यहां पर जोड के बोलेंगे यहां पर दूण यहां पर एक अंतर पलस में एक माइनस में तो जोड़के बोलेंगे तो आठ दू दस काट ली जी अंसर आजाएगा यही आजाएगा ऑप्सन नमबर भी हो जाएगा कुछ निकी आप इतना तो आपको समझना चाहिए को सन हम डेली दे रहें या तो निशाने वाजी हो या तो गाय मूरगा हो नेश्ट कोशन के हम बात करेंगे नेश्ट कोशन के हम बात करेंगे नेश्ट कोशन हाँ नेश्ट कोशन दे हैं देजेगा करा है क्या दूप तीन पांच के अस्क्वाइर इतने न है उसके बाद दुख के अस्क्वाइर गुने तीन के पावर फोर ठीक है ना के बाद पांच गुने साथ तथा युगाओ दिया हुआ है दू गुने तीन के पावर पांच गुने साथ के पावर नो हमसे लगूतंभ पूछ रहा है हमसे क्या पूछ रहा है LCM कभी भी इस तरह के पूछे कहादяти LCM य.'s तो याद रखना है LCM पूछेगा तो बड़ा पावर बला लेना है क्या पावर बला लेना है बड़ा पावर LCM में total को हम लिखते हैं IHCF लिखना होता है तो छोटा पावर लेकिन उसमें जो मिलता है उसी को लिखते हैं तो हमसे LCM बोला है तो LCM बड़ा पावर हम देखेंगे कि LCM पूछा है ना LCM हम निकालें कहेंगे कि बड़ा पावर लेंगे तो हम कहेंगे इसमें इसमें तीनों में मिलावेंगे कहेंगे कि LCM बड़ा पावर होता है और LCM मिलेगा तो भी लिखना है कौन पावर बड़ा पावर तो हम कहेंगे कि इसमें दू के पावर तीन है इसमें दो के पावर अबला खोजेंगे दो है इसमें खोजेंगे दो के पावर कुछ नितन एक रहता यानिकी एक समाझ जाना एक है तो इसमें दू के पावर तीन दू के पावर दू के पावर एक मे है सORRY 3 के power 3 3 के power 4 फ़ंच आप कहने की ल कम नहीं प्रबाभर खो है तो आप कहिएगा नशीर ऊज़्याथ होके तो बड़ा पाफर होता है तो फोटा है तक लेकिन HCF में जो मिलेगा उसी को लिखना है LCA में total को लिखते हैं बड़ा power बला थ Copa तो पहले हम दोको लिख लिए इसमें बड़ा कौन है hats देखते हैं 5 इसमें इसमें भी रहे कुछ नितयक है सब्सक्राइब करते हैं और जो मिलता है जो मिलेगा उसको भी लिख लेते हैं जैसे में लिखें जैसे में बड़ा दूखे इसमें बड़ा है यह लिख दिए है इसमें बड़ा है और दो के पावर इसमें नहीं ißtate एक वसनिसपर hcf देते हैं गउधिकाट जो आलेगा कि इसका जो अंसर आ जाएगा कि इसका जो अजाएगा ओप्रsen नॉम्होड़ सी हो जाएगा आपको घभड़ाना नहीं है इस तरह से बनाना और याद से कुई हम तो बोलते हैं कि देखे एक चेह सेट जो हम डेली अप्लोड करते पर यह मैंThis आप देखते जाए यह ना कहीं दिक्कत नहीं होग अब इसको अब हम अटिसीख निकालते निस्ट कोसे निश निकालते हैं अब यह घरطयक लिक कराय कि देखे दू के पावर चार है तिन के पावर तीन है उसके बाद दिया हुआ है पाँच के पावर चोग उसके बाद नो दिया हुआ है इतना ही दिया हुआ है उसके बाद दिया हुआ है कि दू गुने तिन के असक्वाइर है उसके बाद पाँच के क्यू है उसके बाद नोके स्कुर्वार एतना है पिर एक अलग है दू के क्यू है तिन पाँच है उसके बद पाँच है उसके बाद नोके पावर साथ है यहां है अब इसमें हम को महत्म समावरतक पूछा है जो नहीं मिलता था उसको भी हम लिखे थे इसमें हैं कि देखे तीन पार्ट है तो तीनों पार्ट में जो मिलेगा और छोटा पावर वला रहेगा उसी को लिखना है इसमें से तीनों में मलेगा चोटा पावर रहेगा उसको लिखना है कि दूख के पावर कुछ निता एक यह द आप तिन के बर दबू तिन के पावर पांच तिनों है तो अब हम लेते हैं, तिन के power 3 है, तिन के power 2 है, तिन के power 5 है, तो छोटा बला लेंगे, तो ए है, ए है, ए है, में छोटा तो तो तिन के power 2 होगा, तिन के power 2 लिख देते हैं, उसके बाद 5 के power 6, तो हम देखेंगे कि तीनों में है न 5 के power, तब है छोटा लेंगे, दूगों में देखे थे बड़ा पावर दूगों में भी है तो ले देखे तो हम पांच के पावर छो देखेंगे पांच के पावर तिन देखेंगे पांच के पावर एक है चोटा कौन है कहेंगे पांच के पावर एक उसके बाद इसमें भी इनो इसमें भी इनो इसमें भी और इसमें भीकुए दिकार नहीं करो कुछ नहीं है रहेhältगे जरूर पूछा जाएगा क्योंकि कलम गीर आसे इसका जो और नुट बिस नमबर बहले । क्लम टपक गया अब नेस्ट कोशन को हम बात करेंगे नेस्ट कोशन करा कि दो vyaakti Yeah तथा B एक काम को करमचा 8 और 16 घंटें में पूरा कर सकते है YES? इडि उस काम को बारी बारी ay k Mort isеньrah और शुरुआत में एक काम करें तो कितने घंटें पूरा गवआ इस टाइब के भी कोशन हम बता चुके हैं ए है और भी है यह 8 घंटा और 16 घंटा यह समय दिया हुआ है समय का उल्टा क्या होता है समय का उल्टा च्छमता होता है इसका LCM लीजिएगा तो 16 आएगा बड़ा 16 कर जाएगा 8 से सोला भी कर जाएगा एक बड़ा में सोला से और बारी बारी बूला हम क्या काते है कि देखे एक दिन नहीं करेगा एक दिन नहीं करेगा दो दिन करेगा एक दिन नहीं करेगा, एक दिन नहीं करेगा, दो दिन करेगा, दो दिन में काम कितना होगा, तीन आएक चार, दो दिन में कितना काम होगा, एक दिन नहीं करेगा, दो दिन करेगा, दो दिन में कितना काम हुआ, दू आएक तीन काम हो गिया, है ना, आप कहेंगे हमको 16 काम पहले में किना से गुणा करेकी सोंब लाजाया तो उसे कम कम से काम हो जाता है जब आप तहीं दसे कहें दो करेगा तो आधिय में समापत हो जए चाहता है तोकि यूछ नि उसी अब 10 इसको पूरा पूरी लिख दीजिए आप कहिएगा कि 16 काम करवाना है 15 काम हो गया कितना काम बच रहा एक काम तो बचेगा जो उपर लिखेगा कोई दीकर ने और सुरू कोशने में कह दिया कि एक काम सुरू करता है एक छमता केतना है दो है दो से करेगा तो एह ही सड़ के किजिया 16 एक दीन ने करेगा एक दीन करेगा दो दीन में कितना कम हुआ रहें बच रहेगा फोपर लिख देजिएगा कौन करेगा करेगार्य यह करीगा एक चंबता है हो जाएगा पूरा ins Background हो जाएगा इस तरह का कोशन अप्शन नमबर सी हो जाएगा इस तरह से कर देना है कि नेश्ट कोशन नेश्ट कोशन की बात करेंगे तो कर आएक अइताकार बगीचे का छेद्रफाल कि 120 बर्ग मीटर है और परिमाप 46 मीटर है तो बिकरन के लंबाई ध्यान देजिएगा कि आएताकार है आएताकार है इसका छेद्रफाल 120 है कोई दिकर ने और परिमाप दिया हुआ यानि कि सभी बॉंडरिया के जोड़के तो हमाई से लिख देते हैं और परिमा दिया हुआ हुआ हमसे क्या पूछ रहा हमसे बिकरन पूछ रहा है कोई दिकत नहीं हमसे भी करन पूछ रहा है हमसे इबल पूछ रहा है तो हम कहेंगे कि देखिए ऐसे तो आप कराशक्कत हैं दूसरी कातेंगे तो है आप कहिएगे कि कौन ऐसा डिजिटले अब जिसे में इसल प्र फिप तो होगिया 30 ने दूसरी कातें तैस हो तरह कहिएगा कि 58 28 16 15 15 वाट तेज़ और 25 28 20 डुन्हों हो जाता है दोनों तो हो जाता है जब कभी इस तरह से पुरा फिल अफ हो से यहीं नहीं कोई दिकन नहीं पंदराइए धरते पंदराइए हो आठी धरता इधर विद्य सकते लेकिन हमको तो इपूछ रहा है तो यह कहेंगे कोई दिकन नहीं अभी ने आप बोले जी कि पैथागोरश ट्रिपलेट अधि रखिये तीन, चार, पांच, पांच, बारा, तेरा, पांच, बारा, तेरा, साथ, चोविस, पच्चीस, आठ, पंदरा, सातरा, कहे थे कि नहीं है भी, तो हमको दुग दिख रहा है, आठ दिख रहा है, पंदरा दिख रहा है, आठ दिख रहा है, पंदरा दिख रहा है, तो अपने से करना है टाइम लग जाएगा डिरेक्ट आज रखे आठाए 15 तो अगला सत्रह हो जाएगा यहीं तुमसे पूछ रहा है भी करना कि देखे जेनरल कंपर्टीशन की तयारी कर रहे है ना तो जितना कम टाइम लगे उस मेथट का यूज कीजिए नेश्ट कोउशन करा रहा है सो किलो मीटर दूरी पर इस ते दो स्टेशन है ए तरथा बी है एकी रिलगारी ए से प्राटब्रस बज tay B की ओर 20 की स्वेट की का यूज की चाल से चलना रहं करते हैं दूसरी रिललगारी उससे दिन 10 10 बजेे इस B से एकी और 30 किलो मीटर परती घंटा के चाल से चलती आये तो वे किस्ट में मिलेगे कोई दीकर नहीं सिंपल कोस्टन हैं कि A है B है एहां तक के दूरी दिया हुआ है साव किलो मीटर किदा दिया हुआ है करा एस से पराता 10 बजेएं यहां से 10 बजे 10 बज़े इधर जाएगा B की ओर अई जाएगा कितना के स्पीट से 20 किलो मीटर परती घंटा के स्पीट से उसके बाद बोल रहा है जी कि दूसरी रेल गाड़ी उसी दिन दूसरा रेल गाड़ी है ने उसी दिन A भी 10 से बज़े सेम टैम जब सेम टैम है तो बनाना आउर असान हो जाता है B से A की ओर E अब चलेगा B से A की ओर चलेगा B से A की ओर 30 किलो मीटर परती घंटा 30 किलो मीटर परती घंटा के चाल से चलेगा तो कर रहा है किस समय मिलेगी कभी भी बोलेगा ने किस समय मिलेगी मिलने की बात कहेगा तो समान समय में चलाएंगे तो करेंगे क्या किस समय मिलेगी किस समय मिलेगी करा समय पूछ रहा है न समय बराबर होता क्या है तो हम कहेंगे कि देखिए समय बराबर होता है दूरी बटा चाल होता है हम कहेंगे कि देखें जी दूरी तो हमको यही रहेगा 100 तब सव देदेंगे और चाल एक वो इस साइड से आएगा बेपिरित दिशा में चाल जूट जाता है याद रखेगा नहीं तो आप कभी ट्रेन में जाते होंगे तो देखेगा आप इधर से क्रोस करें उधर से आएग जूट जाता है न तो लगेगा तेजी में भाग गया और उसी परकार से देखिए अगर ने एक ट्रेन इस साइड से चला और दूसरी पट्री पर इह दिसा में चला लगेगा धीरे धीरे नहीं चल रहा है दूनों का चल है जो घड जाता है तो आध रखने के लिए बहुत काषा साव बचास से काठेंगे को यहां से हमको कितना गिया दो घंटा गिया कि कि न बजगगिया है तक कुछ दिखा थेकना फिर्श दोरी सो दस बजे इभी दस बजे 20 किलोमीटर विप्रीष दिसामे समय पूछिए समय बढ़ा जोरी कितना में जूट जाता है 30 20 50 कि तो घंटा अ करे दोने से में समय में चल रहा था दस्यवजें 20 पहर्स बजें को तो वस आज भार इतना ही रहने देते हैं ठेक जैन जै भारत